हेलो बच्चों, तो बेटा जैसा कि आप जानते हो ये हमारा Current Electricity का सेवेंथ लेक्चर है। कौन सा लेक्चर है? Seventh lecture. और पिछले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना सिखाया था। क्या निकालना सिखाया था? इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना सिखाया था। अच्छा, तो बेटा उसी चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊंगा अब, और मैं आप लोगों को आज सिमेट्रिक जो सर्किट्स होते हैं उनका रेजिस्टेंस निकालना सिखाऊंगा। ठीक है, आ, क्या सीखने वाले हैं आज हम? हम सीखने वाले हैं resistance, resistance of symmetric circuits. ठीक है, सिमेट्रिक सर्किट्स का आज हम रेजिस्टेंस निकालना सीखेंगे। तो बेसिकली आज मैं आपके साथ तीन टेक्निक्स की बात करूंगा। कितने टेक्निक्स की? तीन टेक्निक्स की बात करूंगा। देखो, तो उसमें से पहली जो टेक्निक होगी उसे कहते हैं आइडियल बैटरी कंसेप्ट। क्या कहते हैं उसको? Ideal battery concept. ठीक भाई, बहुत बढ़िया। एक होती है मिरर मेथड, एक होता है मिरर मेथड। ठीक है, इसको मिरर सिमेट्री भी कह देते हैं, मिरर सिमेट्री भी कह देते हैं कुछ कुछ लोग इसे, कई कई नाम रखे जाते हैं इसके। ठीक है, एक होती है फोल्डिंग मेथड या फोल्डिंग सिमेट्री, फोल्डिंग सिमेट्री। ठीक है, तो आज हम इन मेथड्स के बारे में चर्चा करेंगे, पर उससे पहले, ठीक है, ये क्या पढ़ने वाले हैं, रेजिस्टेंस ऑफ सिमेट्रिक सर्किट्स। उससे पहले मैं आप लोगों को लैडर प्रॉब्लम्स करवाना चाहता हूँ। क्या करवाना चाहता हूँ? Ladder problem, infinite ladder problems. Ladder मतलब सांप सीढ़ी जैसी होती है ना, लैडर प्रॉब्लम। तुम लोगों ने असाइनमेंट देखा होगा, उसके अंदर भी थी एक ऐसी लैडर प्रॉब्लम्स, है ना। तो उस तरह का डिस्कशन मैंने कुछ किया नहीं है पहले, तो मैं इसका डिस्कशन थोड़ा सा तुम्हारे साथ कर देता हूँ एक बार। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल देखो, सवाल के माध्यम से समझते हैं उसे। तो मैंने बोला कि चलिए मान लीजिए एक अपने पास इस तरह का सर्किट है, ठीक है, मान लीजिए इस तरह का अपने पास एक ऐसे सर्किट है और ये इनफाइनाइट तक ऐसे कंटिन्यू हो रहा है। ठीक है, कहाँ तक कंटिन्यू हो रहा है? इनफाइनाइट तक ऐसे कंटिन्यू हो रहा है, और नीचे तो ऐसे ही था, है ना। और मैंने बोला कि चलिए मान लीजिए बेटा इस तरह का आपके पास एक सर्किट है, ठीक है, इस तरह का, this is continue to infinite, okay. और ये क्या बन गया, चलो ये रेजिस्टेंस आर हो गया, ये आर हो गया, ये आर हो गया, ये आर हो गया, ये आर, ये आर और ये आर, ठीक है। और ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी। आप लोगों को बोला गया कि ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताएं। क्या बताएं? ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताएं। सर कैसे बताएं सर, ये तो इनफाइनाइट तक जा रहा है, कितने जोड़े हैं इसके अंदर, तो गड़बड़ हो गई। तो देख लॉजिक सुन बेटा, लॉजिक क्या है, मैं बोलूँ कि अच्छा सुनो, तुम्हारी जेब में अगर एक करोड़ रुपए हों, सर ये जेब में सर कैसे एक करोड़ रुपए आएंगे, सर ऐसा मान लो कि तुम्हारी जेब में एक करोड़ रुपए हों और उसमें से मैं एक रुपये या दो रुपये निकाल दूँ, तो क्या उस एक करोड़ की तबीयत पर कोई असर पड़ेगा? कोई असर नहीं सर, बनिया हूँ सर मैं, पड़ेगा सर। अरे ऐसा नहीं है ना, एक करोड़ रुपया अगर तुम्हारी जेब में है, उसमें से मान लीजिए कि एक, एक रुपया या दो रुपया अगर तुम्हारी जेब में से निकाल दिया जाए तो उसमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, वो फिर भी तो एक करोड़ ही कहलाएगा, फिर भी वो क्या कहलाएगा, एक करोड़ ही तो कहलाएगा। तुम सोच के देखो, ध्यान से देखो। तो ये जो इनफाइनाइट प्रॉब्लम है, इनफाइनाइट जो रेजिस्टेंस का जो प्रॉब्लम है, इसमें ये एक बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है।
ध्यान से देखो, ये दो रेजिस्टेंस क्या है, एक बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है ना, फिर ये रिपीट हो रहे हैं बार बार, यही क्या हो रहा है बार बार ऐसे रिपीट हो रहे हैं। तो अगर इस पूरे सर्किट में से अगर दो रेजिस्टेंस निकाल दूं, अगर दो रेजिस्टेंस निकाल दूं तो जो बचा है, तो जो बचा है उसका भी तो रेजिस्टेंस कितना है, उसका भी तो रेजिस्टेंस कितना है, इनफाइनाइट ही तो है। अरे उसका भी तो रेजिस्टेंस कितना है बेटा, इनफाइनाइट ही तो है, इसमें कोई शंका वाली बात नहीं है, नॉर्मल बात है ना भाई। अगर पूरे इनफाइनाइट सर्किट में से अगर मैंने दो रेजिस्टेंस निकाल भी दिए तो भी जो रेजिस्टेंस बचेंगे वो कितने बचेंगे, वो उतना ही बचेंगे, है ना। उनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो उतना ही आएगा, उसकी तबीयत पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है भाई। नॉर्मल सी बात है भाई, अपने को समझ आती है इतनी सी, तो ध्यान से देख। तो मैंने बोला कि अगर मैं दो रेजिस्टेंस निकाल दूं और बाकी सबको क्या लिख दूं, बाकी सबको लिख दूं आर इक्विवेलेंट, बाकी सबको क्या लिख दूं आर इक्विवेलेंट, तो भी वो एकदम सही माना जाएगा, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ध्यान से देख, तो मैंने सर्किट को कैसे मॉडिफाई किया, मैंने सर्किट को देख बेटा ऐसे मॉडिफाई किया, कैसे कि ये आर और ये आर और ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, और इनके बीच में जो आने वाला है वो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। वो क्या है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। और बाकी सारे सर्किट की जगह पे जो आएगा वो भी क्या होगा, अरे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, दो लगा दो, जो घटा दो, दो जोड़ दो, से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। मतलब कि बाकी जो सर्किट है उसका भी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा वो कितना होगा, आर इक्विवेलेंट ही तो होगा। अब देखो इस सर्किट को सॉल्व करना मेरे लिए बिल्कुल आसान है। कैसे आसान है देखो, तो पहले क्या करूंगा, आर इक्विवेलेंट का और आर का पैरेलल, उसका आर के साथ सीरीज, जो आएगा वो आर इक्विवेलेंट, जो आएगा वो आर इक्विवेलेंट। ध्यान से देखो, आओ सुनो, समझ आ जाएगा तुम्हें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है उसके अंदर। देखो सुनो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो। तो देखो सुनो, तो पहले मैं आर डैश कैलकुलेट करता हूँ। आर डैश को मैंने क्या नाम दे दिया, R dash is the parallel of R and R equivalent, है ना। तो आइए क्या आया, R dash is equal to क्या आया, ये आया R into R equivalent divided by R plus R equivalent, ये आर डैश आ गया। और ये जो आर डैश है ये उस आर के साथ सीरीज में है, है ना। ये जो आर डैश है ये उस आर के साथ कैसा है, सीरीज में है। ए और बी के बीच में क्या है, ये आर इक्विवेलेंट है ना। तो ध्यान से देखो बेटा, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या आया, ये आया आर प्लस आर डैश. क्या आया बेटा ये, आर प्लस आर डैश. तो R equivalent is equal to R plus R dash. R dash कितना है, R into R equivalent divided by R plus R equivalent, ठीक है। चलो एलसीएम लेके सॉल्व करो, उस तरफ ले जाओ उसको, तो क्या आएगा ये, ये आएगा R into R equivalent plus R equivalent का square is equal to R square plus R into R equivalent plus R into R equivalent. क्या तुम्हें बात समझ आई? ध्यान से देख, तो एक आर इंटू आर इक्विवेलेंट ने एक आर इंटू आर इक्विवेलेंट को मार दिया, इसमें कोई शंका वाली बात नहीं है। ध्यान से देख, तो आर इक्विवेलेंट का स्क्वायर Minus R into R equivalent का square minus R square is equal to zero. ये क्या बन गई? ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। तो आर इक्विवेलेंट के दो रूट आएँगे, एक पॉजिटिव आएगा, एक नेगेटिव आएगा। जो पॉजिटिव रूट होगा वो हमारा आंसर होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस जो है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। एक रेजिस्टेंस का रेजिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, इसमें कोई शंका वाली बात नहीं है। तो बेटा इसको सॉल्व करेंगे आर इक्विवेलेंट के लिए, आर इक्विवेलेंट के लिए सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा, मैं नहीं कर रहा हूँ सॉल्व, मुझे तो याद है, तुम्हें भी याद होना चाहिए। R into one plus under root five by two, this will be your answer. Solve करके देख लो, सही आंसर आएगा। भाई साहब रूट निकालने तो आते हैं ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, मर तो नहीं जाओगे रूट निकालने में। तो ये आंसर आएगा, क्या आएगा? R bracket start one plus under root five by two. ये तुम्हें याद होना चाहिए, याद हो जाए तो ठीक है, नहीं तो मेथड तो पता होना चाहिए कि कैसे कैलकुलेट करते हैं, है कि नहीं यार, है ना। चलो तो एक बार इसको नोट करो, फिर इसके जैसा एक और सवाल तुमसे करवाता हूँ। देखो सुनो, सवाल सुनो, क्या सवाल बोला गया? सवाल अब देखो सर्किट थोड़ा सा अलग बनाया गया। कैसा बनाया गया सुनना जरा ध्यान से। सर्किट बनाया गया ऐसा, टच टच टच, ऐसे ऐसे टच टच टच, फिर ऐसे टच टच टच, फिर ऐसे, और ये कंटिन्यू हो रहा है इनफाइनाइट तक, ये कंटिन्यू हो रहा है इनफाइनाइट तक, ऐसे जा रहा है इनफाइनाइट तक, ठीक है। ये बन गया बीच में, ये बन गया बीच में, and this is now continuing, this is now continuing up to infinite. Okay, बोला गया ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, ये आर, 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 सारे के सारे, ठीक है। चलो भाई, तुम्हें बोला गया कि फाइंड, तुम्हें बोला गया find R equivalent between A and B. चलो भाई, सॉल्व नहीं हो तो घर पे जाके, घर पे तो हो ही तुम, मम्मी कसम खाओ, सॉल्व करोगे कि नहीं करोगे यार? जल्दी सॉल्व करो, और नहीं तो रोना फिर शीशे के सामने खड़े होके। चलो करो, मैं अज्यूम कर रहा हूँ तुमने ट्राई किया था यार, तो ट्राई करो तो देखोगे तुम पाओगे ऐसा कि बेटा बेसिक ब्लॉक ये है, है ना। बेसिक ब्लॉक क्या है ये देखो, इसी का रिपीट हो रहा है बार बार, इसी का रिपीट हो रहा है बार बार। तो अगर इनफाइनाइट में से अगर दो हटा भी दूं, अगर इनफाइनाइट में से दो हटा भी दूं, तो बाकी सर्किट का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आने वाला है वो तो आर इक्विवेलेंट ही आएगा। अरे वो तो आर इक्विवेलेंट ही आएगा। तो देखो सर्किट कैसे मॉडिफाई हुआ, सर्किट ऐसे मॉडिफाई हुआ। कैसे बेटा? सर्किट ऐसे मॉडिफाई हुआ। कैसे मॉडिफाई हुआ, ध्यान से सुनो। तो मैंने बोला ये आर, ओके, ये है ए पॉइंट, ये है बी पॉइंट, और ये है आर इक्विवेलेंट, है ना। और यहाँ पर है एक आर, और यहाँ पर भी क्या है आर इक्विवेलेंट, क्योंकि दो हटा दो दो जोड़ दो उसमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो यहाँ पर मेरा जो आर डैश आया है वो क्या है, simply R plus R equivalent, है ना। और नया सर्किट क्या है फिर, मैंने बोला मान लो ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, तो यहाँ पर है एक आर और उसके साथ पैरेलल में है आर डैश, उसके साथ पैरेलल में है आर डैश। अब इसको सॉल्व करना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। तो आर इक्विवेलेंट क्या है, this is the parallel of R and R dash, this is the parallel of R and R dash. तो बेटा आर इक्विवेलेंट क्या आ जाएगा, आर इक्विवेलेंट आ जाएगा, ध्यान से देखो, R into R dash divide by R plus R dash, है ना। तो R equivalent is equal to R into R dash, तो आर इंटू आर डैश क्या है, यह है R plus R equivalent divided by R plus R dash. तो आर प्लस आर डैश क्या है, आर प्लस आर इक्विवेलेंट। तो R equivalent is equal to R square plus R into R equivalent divide by two R plus R into R equivalent, ठीक है। चलो उस तरफ ले जाओ इसको, तो क्या हो जाएगा ये two R into R equivalent plus R into R equivalent का square is equal to R square plus R into R equivalent. क्या तुम्हें बात समझ आ गई? पक्की बात एकदम, सोच ले, कोई घबराहट तो नहीं है मन के अंदर। करें आगे बढ़ें। देखो सुनो, अच्छा ये क्या था, ये था आर ना, यहाँ पर ये क्या था, ये तो आर इक्विवेलेंट था ना, सिर्फ two R plus R equivalent था ना, तो आर गलत लिख दिया ना ये। अच्छा तो ये क्या हो गया यार, यहाँ पर गलत आ गया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, तो ये आर इक्विवेलेंट का स्क्वायर, आर इक्विवेलेंट का स्क्वायर, और, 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 और देखो यहाँ पर टू है, यहाँ पर एक है, तो इस तरफ आएगा तो प्लस का आर इंटू आर इक्विवेलेंट और minus R square is equal to zero. Again एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। इसके रूट मुझे फाइंड करने आने चाहिए। देखो मुझे तो याद रहता है इसका आंसर हमेशा। तो R equivalent is equal to R into under root five minus one by two, ये आंसर आएगा इसका, है ना। चलो तो एक बार इसको फाइंड कर लेंगे अच्छे से, इसको ए, ए, क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। करो एक बार। देखो बेटा सुनो, एक और सवाल करवाता हूँ, ये सवाल और बढ़िया है, ठीक है, थोड़ा लॉजिक वाला सवाल है, थोड़ा सा है ना, ध्यान से सुनना ज़रा, अच्छा सवाल है। तो देखो मैंने बोला एक रेजिस्टेंस ये रहा और एक रेजिस्टेंस ये रहा, ठीक है। अब यही बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है, ठीक है। तो अब सर्किट चले जा रहा है, बस आगे तक चले जा रहा है, है ना, पर इसमें थोड़ा सा ज़रा ट्विस्ट है, ट्विस्ट बताता हूँ देखो क्या है। तो इस तरह का सर्किट है एक ना, ये सर्किट हो गया ऐसा, ये सर्किट हो गया ऐसा, और ये चले जा रहा है फिर ऐसे ना, ऐसे चले जा रहा है, ठीक भाई, चले जा रहा है, कोई बात नहीं, इनफाइनाइट तक चले गया, बहुत बढ़िया भाई। बोला ये आर है और ये आर है, ठीक है, ये पॉइंट है बी। बोला ये पता कितना है, बोला ये है टू are और ये भी टू are. बोला ये है फोर आर और ये भी है फोर आर. बोला ये है सिक्स आर और ये भी है सिक्स आर. तो बेटा इस तरह से सर्किट चल रहा है, ठीक है, इस तरह से सर्किट चल रहा है। अब बोला गया कि बताओ इसका आर इक्विवेलेंट कितना है। अच्छा सुनो, एक और बात मैं तुम्हें बताता हूँ कि अभी तक का जो आर इक्विवेलेंट आया है वो क्या आया है, अभी तक का जो आर इक्विवेलेंट आया है, मैंने बोला आर इक्विवेलेंट वो किसके बराबर है, वो बराबर है कुछ कांस्टेंट टाइम्स आर के, कुछ कांस्टेंट टाइम्स आर के। अभी वो कांस्टेंट कितना आया था, बोलो बोलो, अभी वो कांस्टेंट आया था under root five minus one by two, पिछले वाले में कितना आया था one plus under root five by two, ऐसा आया था ना। तो मतलब कुछ कांस्टेंट होगा और मल्टीप्लाइड बाय कुछ आर, यही तो है ना, और तो कुछ नहीं है, पक्की बात है एकदम। अच्छा ध्यान से सुनो, तो मैंने बोला मान ले बेटा कि अभी जो सर्किट है ना, ये जो सर्किट है तुम्हारे सामने, जो सर्किट अभी तुम्हें दिख रहा है, मैंने बोला कि let's assume Let's assume its equivalent R is X, its R equivalent is X. क्या मेरी बात समझ आई? और वो एक्स किसके बराबर है? वो X C into some constant into R के बराबर है। मतलब जो पहला जो रेजिस्टेंस तुम यहाँ देख रहे हो ना, वही आता है यहाँ पर, वही यार हाँ ना तो बोल, जो पहला रेजिस्टेंस जो तुम देख रहे हो ना वही आता है यहाँ पर मल्टीप्लाई में। अच्छा बहुत बढ़िया। तो अगर, तो अगर मैं इसको ऐसा कर दूं, तो अगर मैं इसको ऐसा कर दूं कि मान लो आगे के दो हटा दूं, आगे के दो हटा दूं, तो अब जो नया इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा, अब जो नया रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट हो जाएगा वो कितना होगा, टू सी इंटू are, भाई सम कांस्टेंट इंटू वो जो पहला रेजिस्टेंस है, पहला रेजिस्टेंस कितना है, टू are था, तो टू सी आर किसके बराबर है, टू एक्स के बराबर है। किसके बराबर है बेटा, टू एक्स। यार तुम्हें नहीं आया, वो किसके बराबर है, टू एक्स के बराबर है। तो नया सर्किट मॉडिफाई होके कैसा बनना चाहिए, नया सर्किट मॉडिफाई होके ऐसा बनना चाहिए, कैसा बनना चाहिए, ऐसा कि अगर ये आर है, अगर ये आर है, अगर ये पॉइंट है ए, अगर ये पॉइंट है बी, और अगर, और अगर यहाँ का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो आर इक्विवेलेंट है, अगर यहाँ का रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट है तो बेटा यहाँ का रेजिस्टेंस कितना है, ये जो रेजिस्टेंस मैंने जोड़ा ये कितना है बेटा, ये है टू आर इक्विवेलेंट, ये कितना है, टू आर इक्विवेलेंट। क्या तुम्हें बात समझ आई? पक्की बात एकदम, क्योंकि ये हटा दोगे तो बचेगा क्या, पहला रेजिस्टेंस क्या बचेगा, टू are, क्या बचेगा, टू are. और यहाँ पर मल्टीप्लाइड में क्या आता है, पहला रेजिस्टेंस आता है, तो कितना आ जाएगा, टू are, to are का मतलब टू एक्स, टू एक्स का मतलब जो नया है वो पुराने वाले का दो गुना है, ठीक है, तो टू आर इक्विवेलेंट। अब बस कुछ नहीं, अब तो इसको सॉल्व कर देंगे और आंसर निकाल लेंगे, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तुम सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो ना, इसको सॉल्व करके आंसर निकालना, मुझे भेजना व्हाट्सएप पे, जो जो बच्चा भेजेगा तभी पता चलेगा कि तुम पढ़ाई कर रहे हो या नहीं। बेटा इस बार अच्छा करना है, स्कोर पेपर में देख लो, नाक की बात है यार, ठीक है। चलो एक बार इसको नोट करो और अच्छे से सॉल्व करके कॉपी में लिख लो। आओ बेटा देखो सुनो, अब चर्चा को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अब अपन चर्चा शुरू करते हैं सिमेट्रिक सर्किट्स के साथ। किसके साथ शुरू करते हैं? सिमेट्रिक सर्किट्स के साथ। तो सिमेट्रिक सर्किट में जो पहला जो मैंने तुम्हें कंसेप्ट बताया था वो था आइडियल बैटरी कंसेप्ट। क्या था? Ideal battery concept. नाम कुछ और है, है कुछ और। सुनो जरा ध्यान से, बस एक लाइन है, वो लाइन तुम्हें याद होनी चाहिए। वो लाइन क्या है? वो लाइन ये है, वो लाइन ये है कि गिवन सर्किट को, गिवन सर्किट को मन मन में, मन मन में एक बैटरी से कनेक्ट कर दें, एक बैटरी से कनेक्ट कर दें, कनेक्ट कर दें। अब, अब सर्किट की हर एक ब्रांच में, हर एक ब्रांच में जैसा जैसा करंट जाएगा, जैसा जैसा करंट जाएगा वैसा वैसा करंट, वैसा वैसा करंट बाहर भी आएगा, बाहर भी आएगा। समझ आया तुम्हें? क्या करें, सर्किट को मन मन में एक बैटरी से कनेक्ट कर दें। अब सर्किट में जैसा करंट जाएगा वैसा ही करंट वापस भी आएगा। सर इसका क्या मतलब है, सुनो जरा ध्यान से, एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं तो अच्छे से समझ आएगा। ध्यान से सुनो, एग्जाम्पल के माध्यम से सुनो, सुनो सन्नाटों। तो मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, मैंने कहा देखो सुनो, सर्किट जो है ना तुम्हारे पास, सर्किट इस तरह का है बेटा। कैसा सर्किट है, सुनना जरा ध्यान से, ध्यान से सुनना एक बार जरा। मैंने बोला था एक सर्किट है ना इस प्रकार का है, तो मैंने बोला कि चलो मान लो कि ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, ये पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, और सर्किट कैसा है, सर्किट है बेटा ऐसा। सुनना जरा ध्यान से, मजा आ जाएगा तुम्हें एकदम, है ना। अब मेथड समझ आ गया तो ज़्यादा ही मजा आ जाएगा। तो मैंने बोला कि मान लीजिए सर्किट है इस प्रकार का, ठीक है, और, और हर एक ब्रांच में एक एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, हर एक ब्रांच में क्या है, एक एक रेजिस्टेंस। अब उन्हें इस तरह से बनाना पॉसिबल नहीं होता ना कि बार बार ऐसे लाइन लेके मिटा मिटा के बनाऊँ, है ना, तो इस तरह का रेजिस्टेंस है, ठीक है, हर एक ब्रांच में इस इस तरह का रेजिस्टेंस है, ठीक है। और कितने कितने रेजिस्टेंस है, बोला सब आर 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 है, क्या है सब आर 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 आर, ठीक भाई, सब आर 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 आर। अब तुमको पेपर में एक ओम मिल सकता है, सारे के सारे दो ओम मिल सकते हैं, तो उससे परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो इस तरह का है। अब तुम ध्यान से देखो, कोई बच्चा सोचे कि सर सीरीज पैरेलल देखूँ जरा, तो कोई बच्चा बोले सर ये आर और ये आर तो सर पैरेलल में, अरे भैया पैरेलल में नहीं है, तो देख इनके दूसरी भुजा जो है ना वो डायरेक्टली आपस में नहीं जुड़ी, बीच में रेजिस्टेंस है, ठीक है। कोई बोले सर ये आर और ये आर, मैंने कहा देख ये भी पैरेलल में नहीं है, देख इनकी एक भुजा तो आपस में जुड़ी है पर दूसरी भुजा डायरेक्टली आपस में नहीं जुड़ी, बीच में रेजिस्टेंस है, ठीक है। कोई बोले सर ये आर और ये आर पैरेलल में हो तो सर, बोला मैं बोला सर बेटा ये भी पैरेलल में नहीं है, तो ध्यान से देख, तो एक रेजिस्टेंस तो एक भुजा तो आपस में जुड़ी है पर दूसरी भुजा में बीच में क्या है रेजिस्टेंस। तो इसमें इस पूरे सर्किट में कोई भी रेजिस्टेंस सीधा पैरेलल में या सीधा सीरीज में नहीं है, पर अपने को फिर भी सॉल्व करना आना चाहिए। पक्की बात एकदम, सोच ले। अब ध्यान सुन, अब ध्यान सुन, आइडल बैटरी कंसेप्ट क्या कहता है, देखो मैं बना रहा हूँ इस बैटरी को, पर तुम्हें नहीं बनाना कभी भी कॉपी में, इस बैटरी को बनाना नहीं है तुम्हें कभी भी, ठीक है। क्या बोला कि मन मन में एक बैटरी से जोड़ दो, क्या बोला कि मन मन में एक बैटरी से जोड़ दो। अब सर्किट में जैसा करंट जाएगा वैसा करंट आएगा। इसका मतलब, इसका ध्यान सुनो अब जरा, यही बस कंसेप्ट है, यही कंसेप्ट है कि सर्किट में जैसा करंट जाएगा, एक ऐसा और एक टेढ़ा ऐसा थे, सर्किट में जैसा करंट जाएगा वैसा ही करंट सर्किट में वापस भी आएगा। इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या कि अगर, कि अगर मान लीजिए कि इसमें से करंट जा रहा है I one, इसमें से करंट अगर जा रहा है आई टू, तो बेटा जी यहाँ से करंट जो वापस आएगा ना वो I one ही होगा, और इस ब्रांच से जो करंट जाएगा ना वो आई टू ही होगा, इसमें कोई शंका वाली बात नहीं है। ये कहता है आइडियल बैटरी कंसेप्ट कि जैसा सर्किट के अंदर करंट एंटर करेगा वैसा ही इस करंट सर्किट को लीव भी करेगा, जैसा करंट सर्किट को एंटर करेगा वैसा ही करंट सर्किट को लीव भी करेगा। तो इससे क्या हुआ सर, ये तो सही के समझ गए हम, पर इससे हुआ क्या बेटा, ध्यान सुन, ध्यान सुन, देख करंट आया आई टू, यहाँ पर भी करंट आया आई टू, यहाँ पर भी करंट आया आई टू। देख यहाँ से करा करंट I one, तो देख करंट I one दो भागों में बटा, अब करंट I one दो भागों में बटा। अब ध्यान सुन, अगर ये नोड जैसा कि नोड यहाँ पर दिखाई गई है, एक नोड दिखाई गई ना, गांठ दिखाई गई ना, तो अगर ये नोड वाकई में यहाँ पर होती तो I one का कुछ हिस्सा यहाँ पर आकर और इस ब्रांच में सम्मिलित हो जाता है ना, या फिर आई टू का कुछ हिस्सा इस ब्रांच से यहाँ निकल जाता या यहाँ निकल जाता, तो यहाँ पर आई टू नहीं पहुँचता, यहाँ पर I one नहीं पहुँचता। इसका मतलब भाई साहब ये ब्रा-, ये नोड है ना, ये तुमको बुद्धू बनाने के लिए लगाई हुई है, ये नोड असलियत में यहाँ पर नहीं है, मतलब इस नोड का इससे कोई लेना देना नहीं है भाई साहब, ये नोड यहाँ पर नहीं। अब ध्यान सुन, अभी अगर नोड यहाँ पर नहीं होती, अभी नोड यहाँ पर नहीं होती तो सर्किट कैसा बनता? तो बेटा सर्किट ऐसा बनता। तो सर्किट कैसा बनता बेटा? सर्किट ऐसा बनता। कैसा बनता? ऐसा बनता। ध्यान से देख, ये हो गई ए, ये हो गया बी, और ये यहाँ पर दो रेजिस्टेंस, मैंने बोला एक रेजिस्टेंस are, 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 मैंने बोला एक रेजिस्टेंस are. तो ध्यान से देख, क्या सवाल को सॉल्व नहीं कर सकता यार। देख आर और आर कितना, टू आर, आर और आर कितना, टू are, series है कि नहीं यार? आर और R two R, two R और आर पैरेलल में हो जाते, ठीक है। फिर इनके साथ ये और आर और ये आर सीरीज में हो जाते, नीचे दोनों सीरीज में हो जाते और आपस में दोनों पैरेलल में हो जाते, सवाल सॉल्व हो जाते, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये नोड एक्चुअली तुम्हें बुद्धू बनाने के लिए यहाँ पर लगाई हुई है, असलियत में ये नोड यहाँ पर नहीं है। तो आइडियल बैटरी कंसेप्ट क्या कहता है कि जैसा करंट सर्किट में एंटर करता है वैसा ही करंट सर्किट को लीव भी करता है। तो अगर ऐसा होना है, अगर ऐसा होना, ये सब सिमेट्रिक सर्किट में लगेगा, पर चला कि कहीं और लगा बैठो। सिमेट्रिक मतलब कि ध्यान से देख, तो तुमको हर जगह सिमेट्रिसिटी से नजर आ रही है, ध्यान से देख। तो अगर यहाँ पर एक मिरर रख दूँ, यहाँ पर एक क्या रख दूँ, जैसे मिरर सिमेट्री भी, ऐसे सवाल को मैं तो मिरर सिमेट्री से भी सॉल्व करना सिखाऊँगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर एक मिरर रख देता तो जैसा तुम्हें मिरर के आगे दिख रहा है वैसा ही मिरर के पीछे भी दिखता है ना, तो इसलिए बोला कि सिमेट्रिक सर्किट है। और सिमेट्रिक सर्किट में जैसा करंट जाएगा वैसा करंट वापस आएगा। तो ये नोड एक्चुअली तुम्हें बुद्धू बनाने के लिए थी यहाँ पर, तो बुद्धू बनाने के लिए तो हटा दो ना उस नोड को, उस नोड की कोई आवश्यकता नहीं, नोड की आवश्यकता नहीं है, तो सवाल सॉल्व हो गया, उसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं। बोलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते? पक्की बात एकदम, सोच ले, है ना। देखो तुम्हें और एग्जाम्पल दिखाता हूँ इसका, सुनो जरा क्या सवाल बोला कि देखो सवाल है बड़ा कठिन है ना, पर अब देखो तुम्हें आइडियल बैटरी कंसेप्ट आएगा ना तो तुमसे सवाल हो जाएगा। क्या सवाल बोला, क्या सवाल बोला, बोला सवाल ऐसा है, जानते हो मुझे आइडल बैटरी कंसेप्ट सबसे बढ़िया लगता है इन तीनों मेथड में। अभी तुमको भी थोड़ी देर में पता चल जाएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। जैसे कि ये, जैसे कि ये, इसीलिए मैं बच्चे को सबसे बाद में पढ़ाता हूँ ताकि बच्चा बोले सर यही पढ़ लूँ सर, पर इससे काम नहीं चलता कई बार ना, तुमको और चीज़ें भी पता होनी चाहिए। तो मैंने बोला कि इस तरह का सर्किट है आपके पास, और देखो किस तरह का सर्किट है। बोला हर जगह रेजिस्टेंस है ऐसे, बोला हर जगह ऐसे रेजिस्टेंस है, ऐसे रेजिस्टेंस है, ठीक है, इस तरह से रेजिस्टेंस है ऐसे। अब तुम देखो कोई भी दो रेजिस्टेंस डायरेक्टली सीरीज या पैरेलल में नहीं है, अरे है ही नहीं, देख ले ध्यान से देख ले, है ही नहीं कोई भी डायरेक्ट सीरीज पैरेलल में। तो अगर तुम्हें आइडल बैटरी कंसेप्ट आता हो या मिरर सिमेट्री, देखो ध्यान से देखो तो इसमें मिरर सिमेट्री भी बन रही है, मैं तुम्हें मिरर सिमेट्री भी दिखाऊंगा भी क्या होती है। अगर तुम जिन दो पॉइंट के अबाउट तुम्हें आर इक्विवेलेंट निकालना है, जिन दो पॉइंट के अबाउट तुम्हें आर इक्विवेलेंट निकालना है, उनके उनके परपेंडिकुलर, उनके परपेंडिकुलर एक मिरर रख दो, क्या रख दो, एक मिरर रख दो। तो जैसा सर्किट तुम्हें, जैसा सर्किट तुम्हें मिरर के आगे नजर आ रहा है, अगर वैसा ही तुम्हें मिरर के पीछे भी नजर आए तो तो मिरर सिमेट्री बनेगी, तो तो मिरर सिमेट्री बनेगी, और नहीं तो मिरर सिमेट्री बनने वाली नहीं है। इसी तरह से फोल्डिंग सिमेट्री होती है कि जिन दो पॉइंट के अबाउट निकालना हो उनके अबाउट, उनके अबाउट इसको अगर सर्किट तो तुम फोल्ड कर सको, अगर बिल्कुल एक जैसा नजर आए तो तुम सर्किट को फोल्ड कर सकते हो, फोल्ड करके भी सॉल्व हो जाएगा, पर अभी अपन उसकी भी बात नहीं कर रहे, अभी बात कर रहे हैं आइडियल बैटरी कंसेप्ट की। तो आइडियल बैटरी कंसेप्ट क्या कहती है कि भाई मन मन में जोड़ा तो यहाँ से करंट आया आई, यहाँ से करंट आया आई, तो बेटा इसमें गया I one, इसमें गया आई टू, इसमें गया I three, तो यहाँ से आएगा I one, यहाँ से आएगा आई टू, यहाँ से आएगा I three. अब तो ध्यान सोच, ध्यान सोच, अगर सही में ये दोनों रेजिस्टेंस से जुड़े होते यहाँ पर नोड पर, तो यहाँ आई टू आता, यहाँ से I one का कुछ पार्ट आता, यहाँ से I three का कुछ पार्ट आता, यहाँ पर डिस्को हो जाता, डिस्को हो जाता तो यहाँ पर आई टू आने वाला नहीं था। भाई साहब इसका मतलब ये रेजिस्टेंस जो है ना आपस में कनेक्टेड ही नहीं है, ये आपस में कनेक्टेड ही नहीं है, और कनेक्टेड नहीं है तो ये आर इक्विवेलेंट का पार्ट नहीं। अब देख नया सर्किट कैसा बन गया, अब नया सर्किट बेटा ऐसा बन गया, नया सर्किट कैसा बन गया, नया सर्किट बेटा ऐसा बन गया। नोड को ओपन ऐसे करना है कि करंट वैसा ही रहे, पता चले नोड अगर तुमने गलत ओपन कर दी ना तो गड़बड़ हो जाएगा फिर, है ना। ये आर, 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 और ये आर भी है पर ये सर्किट का हिस्सा नहीं बेटा। आर इक्विवेलेंट कौन होता है, जो जिसमें से करंट बहता है। अब यार ये तो आगे कहीं कनेक्टेड ही नहीं है ना, तो इसमें से करंट बहने वाला नहीं। अब तो ध्यान से देख, ये आर, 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 ठीक है, बस हो गया। अच्छा यहाँ पे भी एक आर है, है ना, यहाँ पे भी एक आर है, और ये है बी और ये है ए। मैं तो कहता हूँ उसे भूल जा कि ये है ही नहीं यहाँ पर, कि यहाँ पर ऐसे ये है ही नहीं। अब है ही नहीं तो ध्यान से देख, तू ध्यान से देख, ध्यान से देख, एक दो तीन चार सीरीज में फोर are, एक दो तीन चार सीरीज में फोर are, four are और ये two R, four R two R four R, ये सर्किट बन गया। क्या सर्किट बना, ये सर्किट बना, क्या बना, ये फोर are और ये यहाँ पे ऐसे टू are, और ये यहाँ पे ऐसे फोर are, और ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी। अब इनका आर इक्विवेलेंट निकालने में मेरे को कोई समस्या वाली बात नहीं है। बोलो निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते? ऐसे घबरा तो नहीं जाओगे यार, अरे सोच लो, हंड्रेड एंड टेन परसेंट बिल्कुल पक्की बात है, घबराना नहीं है बिल्कुल भी, सोच लो थोड़ा सा। अच्छा भाई चलो, तो एक बार इसको नोट करो अच्छे ढंग से, फिर मैं और सवाल कराता हूँ तुम्हें। देखो सुनो, थोड़ा सा और अच्छा करें, देखो इसको ना तुम खुद से ट्राई करना, हालाँकि सोल्यूशन मैं करवा ही दूँगा, पर तुम खुद से ट्राई करना, देखो तुम कर पाते हो कि नहीं कर पाते। देखो सवाल बोला गया ऐसा, देख धांसू सवाल है एकदम, देख सुन, सवाल बोला गया ऐसा, ठीक है, ऐसे, ऐसे पतंग जैसी बनाई मैंने ऐसे, पंछी बनो उड़ता फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में, ऐसा सर्किट बनाया। देखो सुनो कैसा सर्किट, ऐसा टुचू टुचू टुचू, ऐसे ऐसे टुचू टुचू टुचू, ऐसे सुनो, जहाँ पर भी तुमको ब्रांचेस दिख रही है ना, सब जगह रेजिस्टेंस लगा दो भाई साहब, सारे आर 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 आर, ठीक है, सारे कैसे हैं, आर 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 आर, ठीक है। चलो अब करो इसको सॉल्व करो, देखे तुमसे होता है कि नहीं होता, करो करो करो, ए और बी के बीच में निकालना है, ये ए है ये बी है, चलो लगाओ आइडियल बैटरी कंसेप्ट, तुमसे लगता है कि नहीं लगता, देखें कौन कौन बच्चा नोड को सही ढंग से उड़ा पाता है। चलो भाई सारे आर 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 हैं, करो भाई ए और बी के बीच में करंट रेजिस्टेंस बताओ। देखो सुनो, मैंने बोला आइडियल बैटरी कंसेप्ट क्या कहता है कि भैया जैसा करंट सर्किट के अंदर एंटर करेगा, ये I one, ये आई टू, ये I three, तो यहाँ से क्या आएगा, आई टू आएगा, मतलब कि यहाँ पे कोई भी डिस्को होना नहीं चाहिए, मतलब कि ये वाली नोड को ऐसे उड़ा दो और ये वाली नोड को ऐसे उड़ा दो, तो सर्किट कैसा बन गया, सर्किट बन गया देख ऐसा, कैसा बन गया सर्किट, सर्किट बन गया बेटा ऐसा, ध्यान से देखो, सुनो सन्नाटों, देखो सर्किट बन गया ऐसा, ये ऊपर ये ऊपर, ये आर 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 आर, ये आर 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 आर, यहाँ पे कैसा टूचू, यहाँ पे कैसा टूचू, यहाँ पे ऐसे आर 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 आर, यहाँ पे एक आर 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 आर, यहाँ पे आर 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 आर, यहाँ पे आर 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 आर, ये टुचू टुचू, ये टुचू टुचू, ये टुचू टुचू, ये टुचू टुचू। क्या तुम्हें बात समझ आ गई? पक्की बात एकदम। ये ए और ये बी, देख R R two R, R R two R, two R two R R, three R, ठीक है, ऊपर थ्री आर हो गया नहीं हो गया, देख R R two R, R R two R, two R two R R, R और टू आर थ्री आर, ठीक है, तो ऊपर भाई ये रेजिस्टेंस आया थ्री आर, ध्यान सुन, R R two R, R R two R, two R two R R, ये आया थ्री आर, बीच में टू are, तो देख सर्किट क्या बना, सर्किट बन गया ऐसा टुचू टुचू टुचू, ऐसे टुचू टुचू टुचू, फिर ऐसे ही खुपाच ऐसा बन गया। तो ऊपर कितना थ्री आर, बीच में कितना टू are, नीचे कितना थ्री आर, ये हुआ ए, ये हुआ बी। क्या तुम्हें आइडियल बैटरी कंसेप्ट समझ आ गया है? जैसा करंट सर्किट के अंदर जाएगा वैसा ही करंट सर्किट से बाहर आएगा। बीच में अगर कोई नोड बकवास करे तो उस नोड को खत्म कर दो, उसको उड़ा दो, इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं। क्या तुम्हें बात समझ आ गई? पक्की बात एकदम। I hope तुम्हें आइडियल बैटरी कंसेप्ट यार समझ आ गया होगा अभी तक तो, इसमें कोई परेशानी वाली किसी प्रकार से कोई बात नहीं है। बोलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते? अरे कर सकते हो ना। चलो एक बार इसको नोट करो, फिर मैं आगे बढ़ाता हूँ चर्चा।
देखो सुनो, इसी सवाल को एक और ढंग से पूछा गया। अभी तो ये नुक्कड़ उसमें था ना, एज के अबाउट, किसके अबाउट था ये, ऐसे डायगोनल के अबाउट था। देखो इसी सर्किट को ऐसे भी बनाया जा सकता है, रिडिजाइन करा जा सकता है इसको। कैसे, सुनो जरा ध्यान से देखो, ऐसे टचू, फिर ऐसे टचू, फिर ऐसे टचू, फिर ऐसे टचू। अरे हाँ ना तो बोल, कर सकते हैं ना। फिर देखो ऐसे, फिर ऐसे बोला ऐसे टचू, फिर ऐसे टचू, फिर ये ए, फिर ये ऐसे बी। अब हर एक ब्रांच पर रेजिस्टेंस लगा दो। बोला कैसे रेजिस्टेंस लगाया, देख ध्यान से देख, ध्यान से देख, ध्यान से देख। बोला एक टुचू, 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 एक टुचू और एक टुचू, एक टुचू। चलो भाई, बोला गया कि ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताओ। चलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते, देखो जरा। मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि तुमने करा होगा। यहाँ आ जाओ, देखो तो जैसा करंट सर्किट के अंदर जाएगा, मैंने बोला I one गया, मैंने बोला आई टू गया, मैंने बोला I three गया, वैसा ही करंट सर्किट से बाहर भी आएगा। मतलब यहाँ से I one, यहाँ से आई टू और यहाँ से I three. इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ध्यान से देख तो आई टू यहाँ से गया टू ही, अगर ये नोड होती तो यहाँ डिस्को हो जाता, यहाँ पर आई टू नहीं जाता। इसका मतलब ये नोड यहाँ पर नहीं है भाई साहब, ये गया ऐसा और ऊपर वाली नोड हो गई फिर ऐसी, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। ऐसे करंट गया I three, I three यहाँ पर दो भागों में बटा, I three का दूसरा भाग यहाँ से घूम के वापस यहाँ पर आकर इसको मिल गया और I three वापस से आ गया, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो ध्यान से देख बेटा, आर और are to are, are और R two R, two R two R R, मतलब ये पूरी ब्रांच में हो गया आर, आर और are to are, are और are to are, मतलब इस पूरी ब्रांच में हो गया आर, आर और ये आर। देख ध्यान से देख, एक दो तीन चार पाँच, फाइव are, कितना फाइव are, और नीचे ये, नीचे ये आर और are to are, are और are to are, तो ये फाइव are और आर कैसे हो गए, पैरेलल में हो गए। सॉल्व कर दूंगा मैं, मेरे को कोई परेशानी वाली बात नहीं है। क्या तुझे बात समझ आ गई? सोच ले, कोई घबराहट तो नहीं तेरे मन में बेटा। इसी सवाल को देख, इसी सवाल को एक और ढंग से पूछा गया, शाणी बन गई थी जई बहुत ज़्यादा। देख सुन कैसे शाणा बन के उन्होंने सवाल पूछा, पर उसमें कोई खास बात नहीं है। देख अगर बच्चे को आता है तो कोई परेशानी नहीं उसके अंदर। बोला ये एक पिरामिड है, बोला क्या है ये एक पिरामिड है। जय बहुत शाणी बनी भाई, सब सवाल पूछा हमने, बच्चे को तैयार कर रखा, बच्चा कर देगा यार, इसमें कोई परेशानी नहीं है। देख ध्यान से देख, टच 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 टच। देख बोला ऐसे एक पिरामिड है, ऐसे क्या है एक पिरामिड है। मैंने कहा ठीक कोई बात नहीं, पिरामिड है तो रहने दो, रहने दो, रहने दो, रहने दो, रहने दे मुझे, रहने दे। ध्यान सुन, आ जाओ सुनो। तो बोला इस तरह का पिरामिड है, इस तरह का क्या है एक पिरामिड, और पिरामिड है तो देखो कहाँ कहाँ रेजिस्टेंस है। बोला यहाँ यहाँ रेजिस्टेंस, टच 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 टुचु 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 और टुचु टुचु टुचु। पिरामिड के इस ब्रांच पे भी टुचु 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 टुचु। बोला ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी। बोला सारे आर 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 आर। बोला बड़ा रेजिस्टेंस बताओ ए और बी के बीच में कितना। मैं तो कहता हूँ भाई साहब तू ध्यान से देख, इस पिरामिड को, भाई पिरामिड क्या है, वायर से तो बना रखा है, तू पिरामिड लेके और पिरामिड के ऊपर से पटाख ऐसे मार दे तो ये यही नहीं बन गया यार। पिरामिड लेके क्या कर दे, ऐसे मार दे ऊपर से, तो ये आ जाएगा नीचे, ये आ जाएगा नीचे, और ये पुराना वाला सवाल हो जाएगा। पुराने वाले सवाल का आंसर मुझे पता है, तो वो भी इसी का भी आंसर है यार, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बोल तू कर सकता है कि नहीं कर सकता यार? अरे हाँ ना तो बोलो, कर सकते हो ना, तो कोई परेशानी वाली बात उसमें नहीं है। तो आज के बाद मुझे आइडियल बैटरी कंसेप्ट आता है, मैं कभी भी परेशान होने वाला नहीं हूँ। अभी दो मेथड और सिखाता हूँ, तो टेंशन मत ले, है ना। चलो एक बार इसको नोट कर लो बड़े ढंग से, सॉल्यूशन करना, तुम सॉल्यूशन करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। अभी सीरीज पैरेलल थोड़ी मेरे से करवाओगे यार, यार हाँ ना तो बोल यार, कर सकते हैं ना। चलो एक बार इसको नोट करो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। सुनो बेटा, आओ देखो, सुनो, अब तुम्हें दूसरे मेथड पढ़ाता हूँ मैं। पहला हो गया आइडियल बैटरी कंसेप्ट, दूसरा होता है मिरर सिमेट्री। दूसरा मेथड क्या होता है, मिरर सिमेट्री। पहले मैं तुम्हें टेक्निक बता देता हूँ, टेक्निक क्या है, है ना, फिर उसके बाद सवाल ही करने। मिरर सिमेट्री, देखो सुनो क्या बोला गया, देखो पॉइंट बना के लिखता हूँ ताकि तुम अच्छे से लिख पाओ उसको ना, समझ पाओ अच्छे से। सुनो जरा ध्यान से, देखो देखो, जिन दो पॉइंट्स, जिन दो पॉइंट्स के बीच, के बीच आर इक्विवेलेंट निकाला जाना है, आर इक्विवेलेंट निकाला जाना है, उनको मिलाने वाली, उनको मिलाने वाली लाइन के परपेंडिकुलर एक मिरर रख दें, एक मिरर रख दें, एक मिरर रख दें। अगर, अगर मिरर के आगे और पीछे, अगर मिरर के आगे और पीछे सेम सर्किट, सेम सर्किट दिखाई पड़े, सेम सर्किट दिखाई पड़े तो मिरर सिमेट्री लगाई जा सकती है। तो मिरर सिमेट्री लगाई जा सकती है। तो मैंने कब बताया कि कब लगाना कब है, ठीक है, लगाई जा सकती है, ठीक है। ये तो तब बताया जब लगा सकते हो। अब लगाना कैसा है, अब लगाना कैसा है, लगाने का सुनो कि लगाते कैसे हैं। सुनो टेक्निक, सुनो टेक्निक सुनो। देखो पहला पॉइंट क्या है टेक्निक में, सुने जरा ध्यान से बेटा, एक एक पॉइंट को अच्छे से कंठस्थ करना है। क्या कि मिरर के अबाउट, मिरर के अबाउट सर्किट को कॉपर वायर से, कॉपर वायर से काट दें, काट दें, काट दो उसको, आधा काट दो, ठीक है। जहां पे मिरर लगाया था ना, मिरर के अबाउट ऐसे ठुबा काट दो उसको, ठीक है, ठीक है। अब क्या बोला, दूसरा पॉइंट क्या बोला, अब, अब बचे हुए, आधे सर्किट का आर इक्विवेलेंट डैश कैलकुलेट करें, कैलकुलेट करें। अब जो बाकी आधा बचेगा ना उसका कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब इसका दुगना कर दें, अब इसका दुगना कर दें, अब इसका दुगना कर दें, जो आएगा वो आंसर ही होगा, जो आएगा वो आंसर ही होगा। कैसे समझें, सुनो आओ, तुम्हें याद है वो पहला सवाल कराया था तुम्हें, आइडियल बैटरी कंसेप्ट से कराया था, है ना। अब उसी को मैं देखो दूसरा तुमसे मिरर सिमेट्री से करवाता हूँ। सर वही सही था सर। बेटा कई सारे मेथड अपने को पता होना चाहिए ताकि जो क्लिक कर जाए अपन उससे कर पाए, क्योंकि क्या जानते हो बहुत बार ऐसा होगा कि आइडियल बैटरी कंसेप्ट नहीं लगेगा तो क्या करोगे फिर, है ना। ध्यान से देख, तो क्या मेथड है, मेथड सुनो जरा ध्यान से। टुचू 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 टुचू, ठीक है। बोला इस तरह का एक सर्किट है अपने पास, ठीक है, इस तरह का अपने पास ऐसे यहाँ पर ऐसे सर्किट है, ठीक है। सुनो ध्यान सुनना आप जरा, ध्यान सुनना, ठीक है। इस तरह का सर्किट है, ये सर्किट है, ठीक है, ठीक भाई, बहुत बढ़िया। ये आ, ए और ये बी सारे आर आर आर, सारे कैसे आर आर आर, मेरी बात समझ आ गई। अब बोला कि इन दोनों को मिलाने वाली, ये ये ए और ये बी है ना, ऐसा था, ठीक है। तो बोला कि इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है इसके परपेंडिकुलर, बोला किसी पॉइंट पर रख के देखो मिरर, तो मैंने रख के देखा, मैंने कहा हाँ देख बन रही मिरर सिमेट्री। तो जैसा सर्किट आपको मिरर के आगे दिख रहा है बिल्कुल उसकी मिरर इमेज सर्किट के पीछे दिख रही है, इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, दिख रहा है भाई। तो क्या करें कि बोला इसको ना इसी मिरर के अबाउट, इसी मिरर के अबाउट बोला कॉपर वायर से काट दो। किसे काटो? कॉपर वायर से काटना है, किसी और से नहीं काटना, कॉपर वायर, क्योंकि कॉपर वायर कंडक्टर होती है, क्योंकि कॉपर वायर कंडक्टर होती है। अब ध्यान सुन, तो कट गया, तो जो आधा बचा उसको बनाओ। देखो ऊपर क्या बचा, आधा कट गया ना आर बाई टू, तो आर बाई टू बचा, क्या बचा, आर बाई टू बचा, ठीक है। अब आधा जो बचा उसे बनाओ, आधा जो बचा उसे बनाओ, मैंने कहा ले बना दिया। ये ऐसा था टुचू, ये ऐसा था यहाँ पे ऐसे टुचू, और ये ऐसे टुचू, और ये ए, ऐसा ही है ना। सुन, ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा और ये ऐसा। बेटा ध्यान से बनाना ऊपर के आर बाई टू है, ये ऊपर क्या है, आर बाई टू है, और ये है आर, और ये है आर, और ये है आर, और ये है आर। बेटा अब इस पॉइंट को, ये जो पॉइंट है ना, अब इस पॉइंट को मैंने बोल दिया बी डैश। क्या बोल दिया, बी डैश। देख उस बी के बिल्कुल, ए बी के बिल्कुल आधे पर है ना, ये ए बी के बिल्कुल आधे पर है ना, इसलिए इस पॉइंट को मैंने बोला बी डैश। अब मैं आर ए बी डैश निकालूंगा, मैं क्या निकालूंगा, आर ए बी डैश निकालूंगा, और आर ए बी जो होगा ना वो आर ए बी डैश का दुगना होगा। वो क्या होगा, आर ए बी डैश का दुगना होगा। क्या, जो मेरे को निकालना था, जो मेरे को निकालना था। और देख अब तो मेरा काम बहुत आसान हो चला है। कैसा, कैसे आसान हो चला है, तो ध्यान से देख बेटा, तो ये आर और ये आर बाई टू आपस में पैरेलल में है ना, ध्यान से देख, तो ये देख आर बाई टू का ही तो पूरी आर बाई टू की तो भुजा है, ये एक ही तो है ये, है ना। देख ध्यान सुन, तो एक साथ जुड़े हुए हैं, दोनों एक साथ जुड़े हैं, तो ये आर बाई टू और ये आर कैसे हैं बेटा, पैरेलल में। अब देख ध्यान से देख, तो ध्यान से देख, इस तरह से देखने का प्रयास कर उसे, देख तुझे पैरेलल में नजर आएंगे ये, है ना बेटा। ये एक ही तो वायर है ना, अब ये क्या है, एक ही तो वायर है अब, है ना, एक ही तो वायर है। तो आर बाई टू और आर कैसे हैं अब ये बेटा, पैरेलल में नजर आए ना, आर बाई टू और आर कैसे हैं अब ये बेटा, पैरेलल में है, तो इनका पैरेलल निकाल लूंगा मैं अब, है ना, इनका पैरेलल निकाल लूंगा। देख तो क्या आया, वन बाई ओ क्या आएगा ना, तो one by R plus two by R, तो नीचे आया आर, ये आया वन और ये आया आ, कितना आया, ये टू आया, तो आर इक्वल कितना आया, आर बाई थ्री आया, कितना आया, सही करा ना मैंने, कुछ गलत तो नहीं कर दिया। ये आर, ये टू are, ये आया आर, ये आया ऊपर, ये आया नीचे, तो आर बाई थ्री कितना आया, सही तो कराया ना यार, कुछ गलत तो नहीं करा। ये आर और ये आर बाई टू कितना आ गया, ये आर बाई थ्री। अब ध्यान से देख, तो नया सर्किट कैसा बना, नया सर्किट बना देख बेटा ऐसा, देख ऐसा, टू ये आर, ये क्या है आर, और ये क्या है बेटा, ये है आर, ये है आर। तुम्हें बात समझ आई है, पक्की बात। अब इन दोनों का पैरेलल क्या आया था, आर बाई थ्री आया था, है ना, ये आ गया था आर बाई थ्री, ये क्या आ गया था आर बाई थ्री, और ये है वो पॉइंट बी डैश, ये है वो पॉइंट ए। अब तो ध्यान से देख, तो आर बाई थ्री और आर सीरीज में, आर बाई थ्री और आर कैसे हैं बेटा, सीरीज में, तो आर बाई थ्री और आर का सीरीज करोगे तो कितना आएगा, तीन और एक चार, फोर आर बाई थ्री, है ना, कितना आएगा फोर आर बाई थ्री, और नीचे आर, और ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी डैश। अब क्या करेंगे, फोर आर बाई थ्री और आर का पैरेलल कर देंगे, वही उसका दुगना आपका आंसर होगा, है ना। तो कितना जाएगा ये three by four R plus ये आएगा वन बाय are, तो फोर आया, आर आया एलसीएम, ये आया थ्री और ये आया फोर, तो कितना आया फोर आर बाई सेवन। तो बेटा आपका जो आर ए बी डैश है वो आया फोर आर बाई सेवन, तो आपका जो आर ए बी है वो कितना आया, सेवन था ना, वो कितना आया, वो आया एट आर बाई सेवन। कितना आया वो, एट आर बाई सेवन। इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं। I hope तुमको मेथड समझ आ गया होगा। क्या करना है कि ए और बी को मिलाने, जी वो पॉइंट जिनके अबाउट तुम्हें निकालना है, वो पॉइंट जिनके अबाउट तुम्हें मिला, उन, निकालना है, उनकी जो मिलाने वाली जो रेखा है उसके परपेंडिकुलर तुमको लाइन खींच के उसको काटना है, ठीक है, कॉपर वायर खींच के उसको काटना है, ठीक है, उस एक्सिस के अबाउट जहां पर तुमको मिरर रखने से आगे पीछे बराबर दिखता हो। तो उसको मैंने काट दिया कॉपर वायर से, कॉपर वायर से काट दिया, तो ये पॉइंट और ये पॉइंट तो आपस में ज्वाइन हो गए ना, ये पॉइंट और ये पॉइंट तो आपस में ज्वाइन हो गए, तो ये आर बाई टू और ये आर, आर कैसे हो गए, पैरेलल में हो गए, तो इनका पैरेलल निकाल दिया, आर बाई थ्री आ गया, आर और आर के साथ ऐसे लिख दिया उसको, तो ये आर और ये आर बाई थ्री सीरीज में आ गया, तो ये आ गया फोर आर बाई थ्री, ये आर के साथ पैरेलल में आ गया, तो आपका आंसर आ गया। इसमें कोई दुगना करना मत भूलना, आखिरी में पता चला कई बच्चे दुगना करना भूल जाते हैं यार, है ना, तो दुगना जरूर करना है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। देखो जरा इसको सुनो एक बार, करो इसको, फिर आगे और बढ़ाता हूँ फिर।
देखो सुनो, इसी में फिर और वैरायटी दिखाता हूँ तुम्हें। देखो सुनो, और कैसा सवाल पूछा था तुम्हें याद है? दूसरा सवाल तुमको कुछ ऐसा पूछा था, है ना, ऐसा पूछा था तुम्हें याद हो तो। दूसरा सवाल जब तुमको कराया था आइडल बैटरी कंसेप्ट में, तो ऐसा सवाल था वो जो दूसरा वाला था, उसको देखो मिरर सिमेट्री से भी करके दिखाता हूँ तुम्हें, है ना। आंसर मिला ना तुम हर बार देखो आंसर अगर सेम आएगा इसका मतलब अपने मेथड एकदम सही है, है ना, जो पढ़ा जो समझा बिल्कुल एकदम सही है, है ना। ये देखो बस लगाना सही से उसको, मेथड अगर सही से नहीं लगाया तो गड़बड़ हो जाएगी। ये देखो ये सवाल है, याद है तुम्हें, आइडल बैटरी कंसेप्ट से कराया था, ये दोनों हवा में टांग दिए थे, हटा दिया था इनको यहाँ से, है ना, और जो बाकी बचा था उसे कैलकुलेट कर दिया था। सब आर आर आ रहा है ये, ठीक है। तो क्या बोला कि इनको मिलाने वाली रेखा के परपेंडिकुलर, देखो रख के देखो यहाँ पर, ऐसे मिरर रख के देखो, मिरर रख के देखो, देखो आगे पीछे दोनों तरफ तुमको बराबर बराबर दिख रहा है ना, तो इसका मतलब क्या करें, इसको यहाँ से कॉपर वायर से काट दें, इसको क्या करें, यहाँ से कॉपर वायर से काट दें। बेटा अगर कॉपर वायर से अगर काट दोगे तो ये रेजिस्टेंस भी कट जाएँगे ना, ये यहाँ पर अब रहने वाले नहीं है, क्योंकि ये क्या है, कॉपर वायर है, कॉपर वायर तो कंडक्टर होती है ना। अब रेजिस्टेंस के ऊपर कंडक्टर आ गया तो फिर कंडक्टर से सारा करंट जाएगा, रेजिस्टेंस से थोड़ी जाएगा, तो ये सर्किट का हिस्सा नहीं है। तो जो नया सर्किट है तुम्हारे पास वो क्या है, नया सर्किट तुम्हारे पास ये है, है ना, नया सर्किट तुम्हारे पास अब ये है। देखो कहीं पे कोई मेथड आसान लग रहा होगा, कहीं पे तुम्हें कोई मेथड आसान लग रहा होगा, और यहाँ पर देखो तो यहाँ पर ये वाला मेथड तुमको आसान लगेगा, है ना। देखो सुनो ध्यान से, तो बोला ये ए, अब इसको क्या बोल दिया, इस पॉइंट को क्या बोल दिया, बी डैश बोल दिया। यही बी देखो सड़क के आगे आ गया, इसको मैंने बी डैश बोल दिया। अब ध्यान से देखो तो ये रेजिस्टेंस हट गए ना, ये तो कॉपर वायर थी, ये था आर, ये था आर, ये है आर, ये है आर, ये है आर और ये है आर। देख सुन, आर और are to are, are और are to are, और क्या हुआ, ध्यान सुन, ध्यान सुन, तो नया सर्किट क्या बना, ये बना टू are और ये आर और ये टू are, है ना, ये सर्किट बन गया। ये है पॉइंट ए और ये पॉइंट है बी डैश। अब इनका पैरेलल कर दो, जो भी आंसर है उसका दुगना कर दो, है ना। तुमको क्या निकालना है, आर ए बी निकालना है ना, वो तो आर ए बी डैश का दुगना होगा, वो तुम्हारा आंसर हो जाएगा, है ना। आइडल बैटरी कंसेप्ट कर रहे थे तो उसको हवा में उड़ा देते थे, है ना। तो कितना आता था, एक दो तीन चार, फोर are, to are और फोर are, वो जो आंसर आ रहा था वो आंसर आ जाएगा उसमें, कोई परेशानी वाली बात उसमें नहीं है बेटा। मन के अंदर किसी तरह का वहम नहीं रखना, कोई डाउट लगे मुझे व्हाट्सएप पे भेज देना, दोबारा से सॉल्व करके भेज दूँगा उसे, है ना, उसमें कोई टेंशन वाली बात उसमें नहीं है। बोलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, पक्की बात एकदम सोच ले। और सुन देख, एक और सवाल तुम्हें कराया था उसी तरह का, देखो क्या सवाल था, ये सवाल था उसमें, बनाई थी पतंग, याद है? अभी तो बनाई थी यार, जल्दी भूल गए तुम। देखो, और ये था ऐसे, है ना, ये था ए और ये था बी, और ये सब ऐसे टुचू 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 टुचू, है ना। आंसर सॉल्व करके जरूर लिखना, नहीं तो पेपर में तुमसे होंगे नहीं, पता चले मैंने जैसा छोड़ा आखिरी में तुम भी छोड़ दो, है ना, ऐसा नहीं छोड़ना, सॉल्व करके एक एक को कॉपी में लिखना आराम से, असाइनमेंट समझ लो इसको तुम अब, ठीक है, और ढंग से करना है इसको। अब सुनो तो देखो ध्यान से देखो, तो ए और बी को मिलाने वाली लाइन के परपेंडिकुलर, देखो सुनो मैंने ऐसा रखा, देखो दिख रहा है आगे पीछे सेम, हाँ दिख रहा है भाई, तो कॉपर वायर से काट दो ना, अरे कॉपर वायर से काट दो ना, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। कॉपर वायर से इसको काट दिया, कॉपर वायर से जब इसको काट दिया तो नया सर्किट कैसा है, अब नया सर्किट देख कैसा है, नया सर्किट देख ऐसा है, कैसा? ऐसा। ये नया सर्किट है ना, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी डैश, ये पॉइंट है बी डैश, ये रेजिस्टेंस, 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 है ना। सब कैसे हैं? आर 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 आर, सब कैसे है? आर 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 आर. ध्यान सुन, तो ये आर और ये आर पैरेलल में, ये आर और ये आर पैरेलल, तुमको समझ आ रहा है ना, है ना। ये देख दोनों आर आपस में जुड़े हुए हैं। अभी ये देख एक ही लाइन है ये पूरी की पूरी, ये एक ही पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक, देख बीच में कुछ भी नहीं है ना, तो पॉइंट एक ही है, पॉइंट एक है तो आपस में जुड़े हुए हैं। तो आर और R, R by two, R और R, R by two, R by two और आर सीरीज में, तो कितना थ्री आर बाई टू, ये कितना थ्री आर बाई टू, बीच में आर। तो देख सवाल सर्किट क्या बना, सर्किट बना देख ऐसा, सर्किट बना देख ऐसा, टुचू टुचू टुचू, ये ए और ये बी डैश। ध्यान सुन ले, फिर सुन ले, फिर सुन ले, ध्यान से देख, ध्यान से देख बेटा, देख सुन। तो ये आर और ये आर कितना हुआ पैरेलल में आर बाई टू, ये आर और ये आर कितना हुआ पैरेलल में आर बाई टू। अब ये आर बाई टू और ये आर, ये आर बाई टू और ये R, three R by two, ये आर बाई टू और ये आर कितना थ्री आर बाई टू, तो ऊपर कितना आया थ्री आर बाई टू, यहाँ पर बीच में कितना था आर, ये कितना आया थ्री आर बाई टू। अब जो भी तुम्हारा आंसर आ जाए उसका दुगना करना बिल्कुल भी भूलना नहीं है भाई साहब, नहीं तो किए कराए पे पानी फिर जाएगा, है ना। इसको आइडल बैटरी कंसेप्ट से कैलकुलेट करना, फिर इससे कैलकुलेट करना, आंसर मिलाना, आंसर सेम आ जाए तो एकदम सेम है, और नहीं तो भैया तुमने लगाने में या कैलकुलेशन में कोई ना कोई गलती तुमने करी है, ठीक है, उसको सुधार लेना, फिर से आंसर आ जाएगा, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बोलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते? एकदम पक्की बात है, सोच ले, घबराहट तो नहीं तेरे मन के अंदर किसी प्रकार की। चलो भैया ठीक है, अब तुम्हें एक और मेथड सिखाता हूँ, उसे कहते हैं फोल्डिंग सिमेट्री। उसका इस्तेमाल कम ही करते हैं, मैं तो खुद तो कम ही करता हूँ फोल्डिंग का, अपना काम तो मिरर से और आइडल बैटरी कंसेप्ट से हो जाता है, बाकी फिर भी उसको सीख लेते हैं एक बार, ठीक है। सुनो जरा एक बार इसको नोट करो, फिर से करते हैं उसको। देखो बेटा आओ सुनो, अब सवाल करते हैं फोल्डिंग सिमेट्री के, ठीक है। फोल्डिंग सिमेट्री तुम्हें ऐसे ही समझ आ जाएगी, ठीक है। फोल्डिंग सिमेट्री, फोल्डिंग सिमेट्री बेटा सुनो जरा ध्यान सुनो। तो वो जो पहला सवाल था ना, देख पहला सवाल क्या था, पहला सवाल था ये, है ना, ये था ना पहला सवाल। अच्छा इस सवाल को हमने आपको दो मेथड से करना बताया, एक तो एक तो मेथड था आइडल बैटरी कंसेप्ट, एक था मिरर सिमेट्री, और तीसरी है अब फोल्डिंग सिमेट्री। जानते हो ये फोल्डिंग सिमेट्री से नहीं हो सकता, है ना। तो कुछ कुछ सवाल ऐसे होंगे जो फोल्डिंग सिमेट्री से नहीं हो पाएंगे, और कुछ कुछ सवाल ऐसे होंगे जो स्पेसिफिकली फोल्डिंग सिमेट्री से ही होंगे, नहीं तो है ना दिक्कत हो जाएगी बहुत ज़्यादा उसको। अब ध्यान से सुनो, तो फोल्डिंग सिमेट्री क्या कहती है कि जिनके अबाउट अगर आपको निकालना है, जिनके अबाउट आपको ये निकालना है, क्या निकालना है सर्किट, क्या निकालना है, आर इक्विवेलेंट निकालना है ना, आपने को क्या निकालना है, ए और बी के अबाउट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। तो बोला इसी लाइन के अलोंग, इसी लाइन के अलोंग तुम देखो सर्किट सिमेट्रिक है कि नहीं। मतलब नीचे भी अगर ऐसा होता, अब सुनो अगर ये सर्किट ऐसा हो जाता ना बेटा, ध्यान सुनो, हालांकि सर्किट ऐसा नहीं है, पर अगर ये सर्किट ऐसा होता, देखो ध्यान से कितना कॉम्प्लिकेटेड सर्किट है ना, अगर ये सर्किट ऐसा होता तब जानते हो, तब तुम इसे कैसे सॉल्व कर सकते थे, तब उसे फील्डिंग फोल्डिंग सिमेट्री से सॉल्व कर सकते थे। कैसे, ऐसे होता, मान लो सर्किट ऐसे होता, कैसे होता, ऐसे होता तो आप क्या देखते, आप क्या देखते कि जिनके अबाउट बेटा मुझे निकालना है उसके अबाउट, उसके अबाउट तो सर्किट कैसा है, सिमेट्रिक हो गया। उसके अबाउट तो सर्किट कैसा हो गया, सिमेट्रिक हो गया, तो उसे पलटी मार देता और इसके ऊपर ही फोल्ड कर देता उसको। उसके ऊपर कैसा कर देता, फोल्ड। जैसे पेपर होता है ना, जैसे क्या होता है, पेपर का टुकड़ा होता है, तो भाई इस ला-, एक लाइन खींच दी मैंने, तो मैंने कहा पेपर का टुकड़ा इस लाइन के ऊपर और नीचे सिमेट्रिक है, तो आप क्या करोगे, इसको फोल्ड कर दोगे। आप क्या करोगे, इसे फोल्ड कर दोगे। उसी प्रकार का मेथड होता है ना। तो कैसा मेथड होता, तो ध्यान से देख, तो ध्यान से देख, एक अच्छा सा एग्जाम्पल लेके, एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेके मैं आपको इलस्ट्रेट करता हूँ कि देख किस तरह से फोल्डिंग सिमेट्री लगानी। हालांकि मैं इसमें भी कर सकता हूँ, बट इसमें फिर बाद में और दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, है ना। सुनो जरा ध्यान से किस तरह से करा जाता है फोल्डिंग सिमेट्री। चलो इसी से करते हैं। तो देखो सुनो जरा ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। तो फोल्डिंग सिमेट्री लगाता हूँ, देखिए इसी में। अभी सर्किट वो पहला वाला सर्किट नहीं है, अभी कोई और सर्किट है, ठीक है। सुनो जरा ध्यान से। तो मैंने बोला देखो इस तरह का सर्किट है, अभी बेंजीन टाइप स्ट्रक्चर है अभी, ठीक है, इस तरह का हो गया। आप मान लीजिए इस तरह का स्ट्रक्चर अभी है, ठीक है, इस तरह का स्ट्रक्चर है, ठीक है। और ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, और यहाँ पर सब जगह क्या है, रेजिस्टेंस है, ठीक है। अच्छा भाई ठीक, यहाँ पर सब जगह क्या है, रेजिस्टेंस है। टच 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 टच, resistance खुपच खुपच, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस खुपच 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 खुपच, यहाँ पर भी ऐसे खुपच खुपच खुपच। चलो भाई बहुत बढ़िया, यहाँ पर सब जगह रेजिस्टेंस है। अब ध्यान सुनो, अच्छा ये रह गया क्या, इसे बना देते हैं, इसे बना देते हैं। अब ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, सुनना जरा आप ध्यान से, अब तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर आएगा, काम आएगा। अब देखो सुनो, मैंने बोला कि मान लो बेटा यहाँ से करंट गया, ठीक है, ऐसे मैंने बोला मान लो यहाँ से करंट गया, तो बेटा ध्यान सुन, ऊपर और नीचे सर्किट बिल्कुल सिमेट्रिक है, ऊपर और नीचे सर्किट बिल्कुल सिमेट्रिक है, तो जितना करंट ऊपर जाएगा, मैंने बोला आई बाई टू ऊपर गया मान लो, तो आई बाई टू ही नीचे जाएगा। ऐसा कब हो पा रहा है, जब ऊपर और नीचे सर्किट कैसा है, सिमेट्रिक, ना तो ऊपर रेजिस्टेंस ज्यादा है और ना नीचे रेजिस्टेंस ज्यादा है, मतलब इस लाइन के अबाउट ना तो ऊपर रेजिस्टेंस की संख्या ज्यादा है और ना नीचे, मतलब ऊपर जैसा रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन है बिल्कुल वैसा ही कॉम्बिनेशन नीचे भी है, इसीलिए करंट बिल्कुल बराबर बराबर बट गया। मैंने कहा ठीक, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया। अब तू ध्यान से देख, तो आई बाई टू करंट जब इस रेजिस्टेंस में से गुजरेगा तो जो वोल्टेज यहाँ पर रही होगी, मान लो कि अपन ने इसको ऐसे बैटरी से कनेक्ट कर रखा है मान लो, ठीक है, तो मान लो वी वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर रखा है, तो यहाँ पर जीरो वोल्ट रहेगा, तो यहाँ वी वोल्ट, तो यहाँ पर भी समझ रहे हो ना क्या करा है मैंने, तो यहाँ पर क्या है वी वोल्ट है मान लो, तो वी वोल्ट में से जब ये आई बाई टू जब इसमें से गुजरेगा आर में से, तो कुछ ड्रॉप होगा, कुछ वोल्टेज यहाँ पर बनेगी, कुछ बचेगी, अरे बचेगी कि नहीं बचेगी यार, वही तो आगे फिर बाद में जीरो होगी, यहाँ से चली थी वी, फिर सर्किट में टू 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 बची जीरो, ऐसे ही तो होता है यार, अरे हाँ ना तो बोल। अच्छा भाई ठीक है, तो आई बाई टू करंट गया और वोल्टेज में से कुछ ड्रॉप हुआ और कुछ वोल्टेज यहाँ पर बची एक्स, कुछ वोल्टेज यहाँ पर बची एक्स। तो बेटा जब आई बाई टू करंट जब आर एस यहाँ पर फ्लो करेगा तो यहाँ पर भी वोल्टेज कितनी बचेगी, एक्स बचेगी।
अरे यार हाँ ना तो बोल, कितनी वोल्टेज बचेगी? एक्स बचेगी। इसका मतलब कि दोनों पॉइंट अलग अलग नहीं है, इसका मतलब कि दोनों पॉइंट एक ही है। इसका मतलब दोनों पॉइंट कैसे हैं बेटा? एक ही हैं। ये अलग अलग तुमको लग रहे हैं पर ये अलग अलग नहीं है, ये दोनों पॉइंट एक ही हैं। जब दोनों पर पोटेंशियल सेम है तो दोनों पॉइंट कैसे हैं? एक है। भाई ये पॉइंट पर वी है, ये पॉइंट पर वी है, तो ये चाहे तुमको लग रहे हैं अलग अलग पॉइंट पर, ये एक थोड़ी है। तुम वायर उठा के सीधी यहाँ से यहाँ जोड़ दो तो भी बात एक ही है, वायर ऐसे घूम के जा रही तो भी बात एक ही है। तो वायर का घूमना है पर पॉइंट तो एक ही है ना। अरे पॉइंट तो एक ही है ना। फिर जब करंट जब यहाँ से फ्लो करेगा तो एक्स में से कुछ ड्रॉप होके यहाँ पर कुछ वाई बचेगा, तो यहाँ पर भी तो कुछ वाई बचेगा। इसका मतलब कि ये और ये पॉइंट भी कैसे हैं बेटा? सेम ही है। और ये तो सेंटर है ही, और ये तो सेंटर है ही। तो बेसिकली जो नया डायग्राम बनेगा वो इसका बस आधा बचेगा, है ना। और वो कैसा होगा? और वो ऐसा होगा। कैसा होगा वो? ऐसा होगा। तो ध्यान से देखिए, अब सर्किट का मॉडिफिकेशन सुनना जरा ध्यान से, यही समझने वाली बात है। मैंने बोला ये ए है और ये बी है और इस तरह का सर्किट। अब तो ध्यान से सुन, अब इन रेजिस्टेंस की वैल्यू रखते बस आपको सजग रखना है, ठीक है, सजग रहना है बिल्कुल, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा मामला फिर, ठीक है। ध्यान सुन, टचू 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 टचू। अच्छा भाई ध्यान सुन, देख सुन, तो जब आप इसको इस लाइन के अबाउट, जब आप इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, जब आप इसको इस लाइन के अबाउट ऐसे फोल्ड कर देंगे तो आप देखेंगे कि ये वाला आर इस वाले आर के साथ ऐसे देख सुन, ऐसे कर तू देख पैरेलल में आ गया है ना। तो ये आर और ये आर पैरेलल में कितना बचा? आर बाई टू। इस तरह से ये आर और ये आर पैरेलल में कितना बचा? आर बाई टू। इस तरह से ये आर और ये आर पैरेलल में कितना बचा? आर बाई टू। इस तरह से ये आर और ये आर, देख सुन, जब इसको ऐसे पलटी मारोगे तो ये पॉइंट तो वही रहेगा, ये ये पॉइंट पट्टी मार के जब यहाँ आएगा तो ये आर और ये आर पैरेलल में आ जाएंगे, तो ये कितना हो जाएगा बेटा? आर बाई टू। इस तरह से ये भी कितना हो जाएगा? आर बाई टू। पर ये कितना रहेगा? आर, और ये कितना रहेगा? आर, क्योंकि इसके साथ किसी की और पलटी नहीं। अब क्या करेंगे सर, इसको कैसे सॉल्व करें? अब बस मिरर लगाओ, आइडल बैटरी कंसेप्ट लगाओ, कुछ भी लगा के इसको सॉल्व कर लो, उसमें कोई घबराहट वाली बात नहीं है। इसीलिए मैं बोला कि फोल्डिंग सिमेट्री से जब आप कर रहे हो ना तो दो चरण में सवाल हुआ, पहले आपने फोल्डिंग सिमेट्री लगाई, फिर अब आइडल बैटरी या मिरर लगा रहे हो। सीधा मिरर लगा लेना यार, सीधा आइडल बैटरी लगा लेना, कितना आसान सवाल हो जाएगा, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो देख सीधा अगर आइडल बैटरी लगाता तो ये नोड हट जाती, ये नोड हट जाती, कितना बचता? आर आर थ्री आर, नहीं कितना बचता? आर और are to are, to are के साथ ये आर पैरेलल में, आर और are to are, to are के साथ ये पैरेलल में, फिर ऊपर का सीरीज में, नीचे का सीरीज में, ये सीरीज में, तीनों आपस में पैरेलल में सॉल्व हो जाता। इसीलिए मैं फोल्डिंग सिमेट्री थोड़ी सी कम प्रेफर करता हूँ, क्योंकि फोल्डिंग सिमेट्री में एक चरण में सवाल नहीं होते, कई बार दो या तीन में चरण में जाके सवाल करते हैं, उससे प्रोसेस थोड़ी सी लंबी हो जाती है, इसलिए मैं फोल्डिंग सिमेट्री का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता। पर तुम्हें देखो इसकी एक धांसू एप्लीकेशन दिखाता हूँ मैं कि जहाँ पर अगर तुमने फोल्डिंग सिमेट्री लगाओगे ना तभी काम बनेगा, नहीं तो भाई साहब प्राण निकल जाएंगे फिर, ठीक है। सुनो जरा एक बार इसको नोट करो, फिर इसकी एक और खतरनाक एप्लीकेशन दिखाता हूँ, सुनो। देखो बेटा सुनो, इस मेथड का एक और बढ़िया एप्लीकेशन तुम्हें दिखाता हूँ, सुनो। इसको कहते हैं स्टार प्रॉब्लम, ठीक है। हालांकि मिरर मेथड से भी हो जाएगी, दोनों से करके देखना मैं तो कहता हूँ, ठीक है, ताकि तुम्हें जस्टिफिकेशन मिल जाए, उसका एक वेरिफिकेशन मिल जाए आंसर का, ठीक है। स्टार प्रॉब्लम देखो, सुनो जरा, स्टार प्रॉब्लम, स्टार प्रॉब्लम देखो कैसा स्टार बना दो पहले तो ढंग का सा, हम्म, यहाँ बना लेते हैं, मान लो ये यहाँ से यहाँ गया और हाँ बस बन जाएगा अब तो। देखो सुनो सुनो सुनो, ध्यान से देखो, हाँ कॉपी पे पढ़ाने का फ़ायदा कैसे घुमा लो इसको, ये रहा, ठीक है। मान लो इस तरह से अपने पास एक स्टार है, ठीक है, और स्टार है तो बोला कि भैया ये पॉइंट है ऐसे ए और ये पॉइंट है ऐसे बी, ठीक है। तो ए और बी के बीच में बताना होता है अपने को तो, और रेजिस्टेंस कहाँ है, जहाँ जहाँ तुम देख सको सब जगह, ठीक है। ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ठीक है, सारे के सारे भाई साहब आर आर रेजिस्टेंस हैं, ठीक है। सारे के सारे कैसे हैं ये, आर आर रेजिस्टेंस हैं। अच्छा भाई बहुत बढ़िया, तो सारे के सारे रेजिस्टेंस हो गए आर और आर, बहुत बढ़िया भाई शाबाश। अब सुन, अब तुम देखो तो तुमको ए और बी के अबाउट तुमको मिरर भी दिखाई देगा, तुमको ए और बी के अबाउट मिरर भी दिखाई देगा। तो देख सुन, ये बचेगा आर, ये बचेगा आर बाई टू, है ना, और ये तो है ही ना, इसको बनाना भूल गया क्या मैं। देखो सुनो, ये रहा आर और ये रहा आर और ये रहा आर और ये भी रहा आर, ठीक है। अब ध्यान सुनो, तो तुमको ए बी के अबाउट देखो मिरर भी दिखाई देगा, है ना, ये आर, ये आर बाई टू, ये आर, ये आर, ये आर, ये सब देखो आराम सॉल्व हो जाएँगे। देख सुन, ये आर बाई टू और ये आर आपस में पैरेलल में है ना, तो ये सॉल्व हो जाएगा आराम से। अरे हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा यार, है ना। उसके बाद फिर देख ये आर और ये आर सीरीज में, क्योंकि जो करंट इस आर से बह रहा है, ध्यान से देखो, ध्यान से देख, तो जो करंट इस आर से बह रहा है वही घूम के इससे भी बह रहा है, तो ये आर और ये आर आपस में सीरीज में, उसके साथ ये आर पैरेलल में, ये आर और ये आर आपस में सीरीज में, उसके साथ ये आर पैरेलल में, ठीक है। फिर आपस में दोनों सीरीज में और ऊपर से सॉल्व करके फिर ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। बट अगर अपन इसको फोल्डिंग सिमेट्री से करना चाहें तो फोल्डिंग से तो भैया और आसान हो जाएगा, फोल्डिंग से तो भैया और आसान हो जाएगा। देख ध्यान सुन, फोल्डिंग से कैसे, मैं बोलता हूँ कि मान ले अपन ए और बी के अबाउट से फोल्ड मारते हैं, क्या मारते हैं, ए और बी के अबाउट से फोल्ड मारते हैं, तो ध्यान से देख, तो ये वाला पॉइंट फोल्ड होके इसके ऊपर आ जाएगा, है ना, ये वाला पॉइंट फोल्ड होके, यार हाँ ना तो बोले यार, ये वाला पॉइंट फोल्ड होके इसके ऊपर आ जाएगा, तो देख ये आर तो खत्म हो जाएगा, अरे यार तो खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये इसी से शुरू होके इसी पॉइंट पर आ रहा है ना, इसी से शुरू हो रहा है और घूम के इसी के ऊपर, देख इसी से शुरू हुआ और घूम के टू इसके ऊपर ही वापस आ गया, तो इस रेजिस्टेंस का कोई लेना देना नहीं है। देख सुन, ये आर और ये आर आपस में आर बाई टू, ये आर, देख सुन, ये पॉइंट घूम करके इसके ऊपर आके बैठेगा, है ना, तो ये आर और ये आर बाई टू, यार हाँ ना तो बोल, उस तरह से, उस तरह से, उस तरह से ये पॉइंट घूम करके इसके ऊपर बैठेगा, तो ये आर, ये आर बाय बाई टू, ये आर बाई टू। ध्यान सुन, तो सर्किट कैसा बना, नया नया सर्किट देख बेटा ऐसा बना, कैसा बना नया सर्किट, ध्यान से सुनियो, ध्यान से सुनियो, नया सर्किट देख कैसा बना, कैसा बना, टुचू टुचू, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे टुचू, कुछ इस तरह का, फिर ऐसे टुचू, और फिर कुछ इस तरह से ऐसे टुचू, ऐसा बना, है ना। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, है ना, स्टार का देख ले बिल्कुल आधा है, है ना, ऐसे फोल्ड मारा था मैंने, है ना। ध्यान से सुन, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस कितना बचा, ये बचा आर बाई टू, और ये भी कितना बचा आर बाई टू, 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 ये भी कितना बचा आर बाई टू। अब ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लोगे तो वो आ जाएगा सेवन आर बाई सिक्स, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बोलो पक्की बात एकदम, तुम्हें समझ आया?
कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो एक बार इसको नोट करो, फिर एक और स्टाइल के प्रॉब्लम है वो क्यूब वाले, मैं वो और कवर कर देता हूँ, ठीक है, फिर अपन स्टॉप करेंगे, ठीक है। करो जरा एक बार बेटा सुनो, देखो एक और स्टाइल है प्रॉब्लम्स की ना, मैं चाहता हूँ तुम उसे एक बार खुद से ट्राई करो, देखो है ना, जैसे देखो क्यूब के सवाल होते हैं, हालांकि तुम्हें उसके आंसर कैसे याद करने हैं वो तो मैं अभी सिखा दूंगा तुम्हें, है ना, बाकी मैं चाहता हूँ कि सॉल्व करना भी तो आना चाहिए ना अपने को। तो कैसे सवाल पूछे जाते हैं बेटा सुन, सवाल ऐसे पूछे जाते हैं, ध्यान से सुनना जरा एक बार। तो बोला कि मान लीजिए इस तरह से ये क्यूब है, ठीक है, इस तरह से क्या है कि ये क्यूब है बेटा, ये क्यूब कभी ना पीछा छोड़ेगी, हर जगह आई है, देख ले, सेंटर ऑफ मास में आई है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया में आई है, करंट इलेक्ट्रिसिटी में आई थी, रेजिस्टेंस निकाला था, निकाला था, निकाला था क्यूब का। आप देख ऐसे इसमें नेटवर्क बना दिया पूरा का पूरा, कहीं ना छोड़ने की, ये हीट वीट में भी आती है। यहाँ सुनो, तो क्या बोला, बोला कि हर जगह ना ऐसे रेजिस्टेंस है, ठीक है, कैसे ऐसे टिक चिक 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 ऐसे रेजिस्टेंस है, टिक चिक टिक चिक टिक चिक टिक चिक ऐसे रेजिस्टेंस है, ठीक है, हर जगह रेजिस्टेंस है भाई साहब। कितना रेजिस्टेंस हो गए बताओ, कितने रेजिस्टेंस हो गए गधेड़ों सन्नाटों, बारह रेजिस्टेंस हो गए, है ना, कितने रेजिस्टेंस हो गए बारह, क्योंकि बारह एज होती है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हो गए कि नहीं बारह, अरे हो गए ना बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह रेजिस्टेंस हो गए ना। अच्छा सुन जरा ध्यान से, तो इसमें कुछ नामकरण संस्कार और करता हूँ मैं, कैसे कैसे ध्यान से देखो। तो मैंने बोला A B C D E F G H. तो बेटा तुमसे क्या क्या कैलकुलेट करवा सकता है वो, तुमसे इसमें पूरा सिमेट्रिक सर्किट है ना, तो वो तुमसे एक एज के अबाउट कैलकुलेट करवा सकता है, किसके अबाउट, एज के अबाउट कैलकुलेट करवा सकता है। वो तुमसे एक फेस डायगोनल के अबाउट कैलकुलेट करवा सकता है, किसके अबाउट, एक फेस डायगोनल के अबाउट, है ना, फेस डायगोनल। वो तुमसे एक बॉडी डायगोनल के अबाउट कैलकुलेट करवा सकता है, ए जी। तो अपने को ये आंसर अच्छे से याद होने चाहिए भाई, आर ना लेके वो क्या ले लेगा, कभी एक ओम, कभी दो ओम, कभी पांच ओम, कभी दस ओम, पर मुझे आंसर तो याद हो ताकि मेरा पेपर में कभी टाइम पे टाइम कम से कम वेस्ट तो ना हो यार, कम से कम, है ना, क्योंकि बहुत रिपीटेडली पूछे जाते हैं, स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, ठीक है। और पता है तुम देखोगे प्रदीप प्रदीप की बुकों में या पता नहीं कहाँ कहाँ पे भाई साहब ये दो दो चार चार पेज भर रखे हैं इसके अंदर सॉल्व करने के अंदर, पर अगर तुमसे सॉल्व नहीं हुआ तो मैं तुम्हें टेक्निक बताऊंगा, मुश्किल से कोई दो चार पांच लाइनों में सवाल सॉल्व हो जाता है, है ना। एक, एक इसका इक्विवेलेंट डायग्राम मैं तुम्हें बनाना सिखाऊंगा, उससे बस दो लाइनों में सवाल सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। पर मैं चाहता हूँ आज मैं तुम्हें इसका आंसर याद करा दूँ कम से कम कि आंसर कैसे याद करना है, ठीक है। सुनो जरा फॉर्मूला सुनो, मॉन्टीज फॉर्मूला या चिंटूज फॉर्मूला करते हैं ना, चिंटू फार्मूला। ये बहुत बड़ा साइंटिस्ट हुआ है चिंटू। जब बहुत सारी जब प्रॉब्लम जो है वो आम साइंटिस्ट से सॉल्व नहीं होते ना, तो चिंटू महाराज भाई साहब एक मिनट में प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं। तो इसलिए हमने इसका नाम रखा क्या, चिंटूज फार्मूला। क्या नाम रखा हमने इसका, चिंटूज फार्मूला। चिंटू फार्मूला क्या कहता है, चिंटू फार्मूला कहता है, सुनो जरा ध्यान से, देखो चिंटू फार्मूला कहता है कि ईशा Is the friend, Isha is the friend of Bunty, Isha is the friend of Bunty. भाई साहब ये चिंटूस फॉर्मूला है, ई का है चिंटूस फॉर्मूला। चिंटू फॉर्मूला क्या कहता है कि Isha is the friend of Bunty. अच्छा ऐसे कैसे? देखो ध्यान सुनो, फिर मैंने क्या बोला, मैंने कहा देख ऐसे लाइन लगाओ, टुचू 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 टुचू। देखो सुनो, ध्यान सुनना आप जरा, ध्यान सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट बात है भाई साहब। अगर अभी तुम्हारे दिमाग से बात उतरी तो फिर गड़बड़ा जाएगा मामला, है ना। चिंटूस फॉर्मूला है ये, बहुत बार भूल जाते हैं बच्चे, ठीक है, भूलना नहीं है। देख सुन अब जरा, ध्यान सुन, ध्यान सुन, ध्यान सुन, देख सुन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, बस बस बस, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देख ध्यान सुन, आर आर आर, क्या बोला मैं, आर आर आर, एक दो तीन चार पाँच छः सात, बस। अब ध्यान सुन, अब ध्यान सुन, ध्यान सुन, E for Isha and E for edge, E for edge, ध्यान से देख। तो एफ फॉर फ्रेंड और F for face diagonal, F for face diagonal, B for Bunty and B for body diagonal, B for body diagonal. मतलब कि आर ए बी क्या आने वाला है, आर ए बी आने वाला है सात बटे बारह आर, क्या आने वाला है, सात बटे बारह आर। इसी तरह से फेस डायगोनल क्या आने वाला है, फेस डायगोनल आने वाला है बेटा कितना, ये आने वाला है तीन बटा चार आर, कितना आने वाला है, तीन बटा चार आर। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से जो बॉडी डायगोनल आने वाला है वो कितना आने वाला है, फाइव बाई सिक्स आर। मतलब अगर आप इन दो पॉइंट के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा सात बटे बारह आर। आप इन दो पॉइंट के बीच में कैलकुलेट करेंगे तो आएगा तीन बटा चार आर। आप अगर इन दो पॉइंट के बीच में कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा पाँच बटा छः आर। मैं चाहता हूँ एक बार आप इसको ट्राई करो, खुद से करने का प्रयास करो कि देखो कितना आता है, ठीक है। बाकी शॉर्ट ट्रिक थी वो तो मैंने बताई दी। शॉर्ट ट्रिक अपने को भाई साहब वो सॉल्व हो ना हो अपने से, पर ये शॉर्ट ट्रिक अपने को याद आनी चाहिए। Isha is the friend of Bablu, Isha is the friend of Bunty, जो भी बबलू तुम कर लो, चिंटू मिंटू क्या फर्क पड़ता है उससे, ठीक है। Isha is the friend of Bunty, ठीक है। बात याद रह जाएगी तुम्हें, घबरा तो नहीं जाओगे, पक्की बात एकदम। चलो तो एक बार आज की चर्चा को अच्छे ढंग से पढ़ना, असाइनमेंट ढंग से सॉल्व करना, फिर अपन मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके, बाय बाय, टाटा।